हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में बनाने के लिए ब्रेड पैटिस की बहुत ही इजी सिंपल रेसिपी, जिसे आप शाम के नाश्ते पे बना सकते हैं। बच्चे बड़ों सभी को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और साथ साथ में अभी तो रमज़ान भी आने वाली है, तो इफ्तार के टाइम पे भी आप इसे बना सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें कुछ तैयारियाँ कर लेनी है। तो चार पाँच हरी मिर्चें ले लीजिए, कुछ पाँच छः लहसुन की कलियाँ छील कर अलग कर लीजिए। और अभी आपको क्या करना है, एक फ्राइंग पैन लेनी है जिसमें एक चम्मच तेल गरम करना है। तेल में आपको ज़ीरा और राई डालनी है, साथ में करी पत्ता, थोड़ा सा हींग डालना है। एक छोटे चम्मच मैंने राई और ज़ीरा लिए है और बस इसे कुछ सेकंड आप फ्राई कर लीजिए। हाई फ्लेम पे तीस चालीस सेकंड बस आप इन सारी चीज़ों को सौटे कर लें। और इसके साथ ही जो लहसुन और हरी मिर्च थी ना, मैंने उसको क्रश कर लिया है और उसका कोर्स पेस्ट तैयार कर लिया और ये पेस्ट आपको यहाँ पे फ्राई कर कर डाल देनी है। इस तरह से यहाँ पे ये जो दो चीज़ें हमने डाली है ना, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और ये जो स्टफिंग बना रहे हैं हम, बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे आप एक मिनट तक ये मसाला डालकर लहसुन का कच्चा फ्लेवर निकल जाए इसलिए भून लीजिए। और बहुत अच्छी से खुशबू आने लगी है, लहसुन का बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है। इसी टाइम पे पिंच ऑफ हल्दी डाल रही हूँ मैं। एक छोटे चम्मच में इसमें भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ। बिल्कुल एक पिंच मैं इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ, जो कि मेरा होममेड है, थोड़ा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर है इसीलिए। और इसके साथ ही नमक डाल रही हूँ मैं। नमक यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा, मैंने एक बड़े चम्मच डाली है। और अब इस मसाले को हमें आधे मिनट और भून लेना है। जैसे ही मसाला भुने आपको यहाँ पे बॉयल कर कर मैश कर कर रखा हुआ आलू डालना है। तो यहाँ पे मैंने पाँच छः पीस मिडिल साइज़ के आलू को बॉयल कर लिया था, उसका छिलका हटा लिया, उसके बाद में उसको मैश कर कर यहाँ पे डाल दिया है। और अब ये जो मसाला हमने भुना है ना, उसमें आलू को अच्छे से मिला देना है। तो फ्लेम हाई रखें और इस तरह से आलू में मसाला मिला दीजिए। बिल्कुल अच्छे से आप दबा दबा कर स्पैचुला से मसाले को मिक्स कर दीजिए, जिससे आलू का कलर बिल्कुल मसालों के कलर का होता जाएगा। थोड़ा सा हमने हल्दी भी डाला है तो लाइट पेल येलो कलर आ जाएगा और बहुत ही अच्छा फ्लेवरफुल आलू रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे आलू भी भुन जाता है, बहुत ही अच्छा सौंधा फ्लेवर आ जाता है आलूओं में। और ये जो हमने मसाला बनाकर डाला है ना इसमें, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। लास्ट में जब ये आलू अच्छे से मसालों में मिल गया है, ये भून गया है और पैन को भी छोड़ने लगा है, तो थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालिए और लास्ट में डालकर इसे अच्छे से मिला दीजिए। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा आलू का मसाला बनकर तैयार होता है। आप एक बार इस तरह से ये आलू मसाला बनाकर देखिएगा, आपको भी ये बेहद अच्छा लगेगा। देखिए यहाँ पे ये आलू मसाला तैयार हो चुका है। तो एक बड़े से प्लेट में यहाँ पे सारे आलू को निकाल कर मैं इस तरह से फैला कर रख दे रही हूँ, जिससे थोड़ी ये ठंडी हो जाए, क्योंकि बहुत गर्म है अभी। और नेक्स्ट स्टेप में हम लोग एक बैटर बना रहे हैं, जिसके लिए एक कप मैंने बेसन लिया हुआ है ग्राम फ्लावर, और इसमें अब कुछ चीज़ें ऐड करूँगी। सबसे पहले मैं इसमें आधे चम्मच अजवाइन डाल रही हूँ। इसके साथ ही इसमें मैं नमक ऐड करूँगी। अजवाइन यहाँ पे बहुत अच्छा फ्लेवर देगा, प्लस डाइजेशन में हेल्प करता है, तो ज़रूर डालिएगा। हाफ टी स्पून मैं इसमें हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर डाल रही हूँ।
आधे चम्मच मैं इसमें भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर भी ऐड करूँगी और पिंच ऑफ़ हींग एसाफेटिडा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे ज़रूर डालें और बस पानी डालें। पानी थोड़ा ही डालना है, हाफ़ कप पानी डाली है मैंने और अच्छे से मिला दे रही हूँ। इस तरह से विस्कर से विस्क कर दे रही हूँ जिससे जो भी बेसन में लम्ब्स रहेगी ना वो अच्छे से मिक्स हो जाएगी और गाठी गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। अब ये बैटर हमारा बिल्कुल अच्छा थिक सा बैटर रेडी हो गया है। नेक्स्ट स्टेप में आपको एक ब्रेड लेना है और ब्रेड स्लाइस पे ठंडा हुआ हुआ आलू जो है वो स्प्रेड कर देना है। तो हाथ से या किसी स्पैचुला से या नाइफ से आप ये कर सकते हैं। तो एक ब्रेड स्लाइस पे आलू लगाकर दूसरे ब्रेड स्लाइस से कवर कर देनी है और इसको नाइफ से कट कर कर दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है इस तरह का। इसको हम लोग सैंडविच कट नहीं कर रहे हैं, इसको मैंने इस तरह से रेक्टेंगल रखा है। और बस अब क्या करना है, तेल गरम कर लेनी है आपने यहाँ पे। और अब यहाँ पे तेल मैंने गरम करके रखी हुई है और ये जो बैटर है इसमें मैं एक एक ब्रेड स्लाइस को कोट कर रही हूँ और इसमें डुबो कर यहाँ पे गर्मा गर्म तेल में मैं छोड़ती जा रही हूँ। थोड़ा सा तेल का टेम्परेचर गर्म है इसलिए आप केयरफुली कीजिएगा, फ्लेम हाई रखिए अभी और हाई फ्लेम पे आपको इसमें ये डाल देना है। डालकर इसकी एक साइड से पलट देनी है इसको एक दो मिनट बाद में और फिर दोनों तरफ से इसको बहुत अच्छे से सेक लेना है। तो यहाँ पे ब्रेड के ये जो पकौड़े या पैटीज़ आप बना रहे होते हैं तो आपको तेल का टेम्परेचर बिल्कुल हाई रखना होता है, वरना सारा जो ब्रेड पीसेज है ना वो तेल एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इस बात का आप ख़ास ध्यान रखें। और जब दोनों तरफ से ब्रेड सिक जाए, गोल्डन सा कलर आ जाए तो इसको आप एब्जॉर्बेंट पेपर पे निकाल लीजिए। इसी तरह से आपने सारे ब्रेड पैटीज़ को बनाकर तैयार कर लेना है। यहाँ पे चाहे तो आप इससे छोटे पीसेस भी कर सकते हैं, एक बार और बीच से काट कर, लेकिन अगर आपको इस तरह से बनाना है तो आप लास्ट में भी आप इसको कट कर सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, ये ब्रेड पैटीज़ की रेसिपी बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है और इसकी जो अंदर की स्टफिंग है ना वो कमाल की है, बहुत ही चटपटी है, बहुत ही फ्लेवरफुल है। उसमें गार्लिक का बहुत अच्छा फ्लेवर है, इससे आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। देखिए मैं इसको कट कर कर बता रही हूँ। यहाँ पे आप इसको सर्व करते टाइम कट कर दीजिए और अंदर की स्टफिंग दिखने लगती है और बहुत ही मज़ेदार चटपटी सी लगती है। आप इसको चाय टाइम पे सर्व कर सकते हैं या फिर आप इसको चाहें तो टमाटो केचप के साथ में सर्व कीजिए, बच्चों को दीजिए, सबको बहुत अच्छी लगेगी। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरी ये ब्रेड पैटीज़ की रेसिपी अच्छी लगी होगी। इजी है, सिंपल है, आसान है और शाम के नाश्ते के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। एक बार ज़रूर बनाइएगा, सभी को बहुत अच्छी लगेगी। तो आज के आज इस रेसिपी को ट्राई कर लीजिए, बहुत ही आसान है, क्विक है और फ़ौरन बन जाएगी। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम, तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। Bye, thanks for watching.